नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं MASTER VIDEO OFFICIAL और अभी हम पढ़ रहे हैं EduTeria Current Affair वार्षिकांक जो नया अभी आया हुआ है। इसमें अभी स्टार्टिंग का फैक्ट पढ़ रहे हैं और इसमें पर्यावरण के रिगार्डिंग जो भी एक्सरसाइज है, जैसे कि आप यहाँ पे देखो नवीनतम पर्यावरण पारिस्थितिकी, ये फिर environment to the point, tiger reserve, तो ये जो भी है इस वीडियो में हम पर्यावरण से रिगार्डिंग जो भी प्रश्न है उसको कंप्लीट करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, अगर आप एनटीपीसी का क्वेश्चन या दरोगा का क्वेश्चन देखे होंगे तो एक से दो प्रश्न इससे आते हैं, तो ध्यान से देखिएगा। तो पहले इसमें दिया गया है भारत की वन स्थिति रिपोर्ट, ये नया वाला है 2021 में जो रिपोर्ट आया वो। भारत वन स्थिति रिपोर्ट भारत सरकार के पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा प्रति दो वर्ष के बाद ये प्रकाशित होता है। जो वन स्थिति रिपोर्ट होता है वो प्रत्येक दो वर्ष के बाद प्रकाशित होता है। सर्वप्रथम ये उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित किया गया था। सबसे पहले ये उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित किया गया था। I S F R 2021, ये जो अभी भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट है, इसके अनुसार ये सत्रहवीं रिपोर्ट होगा, जिसके लिए दूर संवेदी उपग्रह रिसोल्ट सेट टू प्राप्त आंकड़ों से प्रयोग किया गया है। मतलब भारत का एक उपग्रह है रिसोल्ट सेट टू, जो इसी के बारे में पता करता है कि कहाँ पे फॉरेस्ट कितना है, तो इससे जो डाटा मिला है उसके अकॉर्डिंग है ये। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, याद रखना। अगर राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी में यह लक्ष्य रखा गया था कि देश में कुल भूभाग का तैंतीस प्रतिशत भाग पर वन क्षेत्र होगा। मतलब ऐसा टारगेट है कि दुनिया में किसी भी देश के पास जो है वो तैंतीस प्रतिशत वन होना चाहिए, ये एक आदर्श माना जाएगा। भारत में वन आवरण अब कैसा है, याद रखिएगा तैंतीस परसेंट वन होना चाहिए। भारत वन स्थिति रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस के अनुसार भारत में वन आवरण सात, सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर पर है, जो कि कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत है। इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत है। ये वन है और नीचे आपको यहाँ वृक्ष दिख रहा होगा, तो वन अलग है, वृक्ष अलग है। वन एक ही साथ जो बहुत अधिक जंगल जैसा पेड़ लगा हुआ उसे कहते हैं वन, और वृक्ष व सड़क के किनारे एक दो पेड़ लगा हुआ है उसको कहते हैं वृक्ष। तो वन है कितना, इक्कीस दशमलव सात एक, सेपरेटली भी पूछा जाता है। वन कितना है, इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत। दो हज़ार उन्नीस से अगर तुलना करें तो जीरो दशमलव दो दो प्रतिशत बढ़ा है, यानी पंद्रह सौ चालीस किलोमीटर स्क्वायर पे वन बढ़ा है। अब है भारत में वृक्ष आवरण कैसा है, तो वृक्ष आवरण कुल का दो दशमलव नौ एक प्रतिशत है, दो दशमलव नौ एक प्रतिशत। और बढ़ोतरी कितना हुआ है पिछले साल से, रिपोर्ट जो था दो हज़ार उन्नीस से जीरो दशमलव सात छः प्रतिशत। ये डाटा अगर पूछे तो डायरेक्ट आप भारत का क्षेत्रफल जो है बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ, उसका इतना परसेंट निकाल दोगे तो ये निकल जाएगा। तो एक ही फैक्ट याद रखो, आसान होता है।
अब बात करते हैं टोटल, जैसे कि वन कितना हुआ इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत और जो वृक्ष हुआ वो दो दशमलव नौ एक प्रतिशत, यानी कुल वना और वृक्षावन वाला क्षेत्र चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत, चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। भारत में वर्तमान में वन और वृक्ष कितना है? चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत। अब क्षेत्रफल के अनुसार जो राज्य में है सबसे अधिक मध्य प्रदेश में है, सबसे अधिक मध्य प्रदेश में, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़। अरेंज करने के लिए दे देता है तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़। क्षेत्रफल के अनुसार जो सबसे कम है उसमें हरियाणा, पंजाब, गोवा। हरियाणा में सबसे कम है, सबसे कम हरियाणा, फिर पंजाब और गोवा, हरियाणा, पंजाब और गोवा। अब यहाँ पे सबसे अधिक प्रतिशत क्षेत्र में किसमें है, मतलब जैसे राज्य छोटा हो पर उसके क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत पे वन है, ठीक ना, उसमें सबसे अधिक है मिजोरम में। मिजोरम में है चौरासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत। एक चीज़ याद रखिएगा, ये राज्य है, अगर राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दोनों पूछे तो आंसर होता है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप में नब्बे परसेंट पे है, सबसे अधिक है नब्बे परसेंट लक्षद्वीप में। लेकिन अगर राज्य पूछे, राज्य अधिक आता तो मिजोरम हो जाएगा चौरासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत पे, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश और फिर मेघालय। प्रतिशत के मामले में सबसे अधिक मिजोरम, फिर अरुणाचल प्रदेश और उसके बाद मेघालय। केंद्र शासित प्रदेश में लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार। आगे जो वृद्धि सबसे अधिक हुआ है दो हज़ार उन्नीस के जनगणना के अनुसार, जनगणना नहीं जो रिपोर्ट आया उसके अनुसार और दो हज़ार इक्कीस के रिपोर्ट के अनुसार जो वृद्धि हुआ सबसे अधिक आंध्र प्रदेश, फिर तेलंगाना और ओडिशा। आंध्र प्रदेश टॉप पे रहा, फिर तेलंगाना और ओडिशा। सर्वाधिक वन आवरण को नुकसान करने वाला राज्य, सबसे अधिक जो हार्म हुआ है अरुणाचल प्रदेश, फिर मणिपुर और नागालैंड। अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और नागालैंड। याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश क्षेत्रफल में भी दूसरे नंबर पे था और प्रतिशत वाले में भी दूसरे नंबर पे था। भारत में घने और खुले वन के आंकड़े, तो बहुत घने वन जो हैं वो सबसे अधिक अरुणाचल प्रदेश में है, मध्यम रूप से घने उसमें मध्य प्रदेश में सबसे अधिक है और खुले वन में भी मध्य प्रदेश है। सतपुड़ा का जो जंगल है वो मध्य प्रदेश में ही है। अब अन्य बिंदु दिया गया है, बाघ अभ्यारण्य में वन क्षेत्र पचपन हजार छः सौ छियासठ दशमलव दो सात किलोमीटर स्क्वायर, जो कि देश के कुल वन क्षेत्र का लगभग सात दशमलव आठ प्रतिशत है। टाइगर रिजर्व के कुल क्षेत्रफल का चौहत्तर दशमलव पाँच एक प्रतिशत है। देश में बाघ अभ्यारण्य लगभग चौहत्तर हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला हुआ है, जो कि कुल भौगोलिक क्षेत्र का दो दशमलव दो सात प्रतिशत है। यानी भारत का जितना क्षेत्रफल है उसमें दो दशमलव दो सात प्रतिशत में बाघ अभ्यारण्य ही फैला हुआ है। क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा वन क्षेत्र नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है। क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा वन क्षेत्र नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है, जो कि दो हज़ार नौ सौ बत्तीस दशमलव नौ पाँच वर्ग किलोमीटर है। प्रतिशत के अनुसार सबसे बड़ा वन क्षेत्र जो है पक्के टाइगर रिजर्व है। ये प्रश्न आया हुआ था, पक्के टाइगर रिजर्व वाला। प्रतिशत के अनुसार सबसे बड़ा वन क्षेत्र पक्के टाइगर रिजर्व है अरुणाचल प्रदेश में छियानवे दशमलव आठ तीन प्रतिशत। रिपोर्ट के अनुसार देश के जंगल में कुल कार्बन स्टॉक बहत्तर सौ चार मिलियन टन होने का अनुमान है। 2019 के अंतिम आकलन की तुलना में देश में जो कार्बन स्टॉक 79.4 मिलियन टन में वृद्धि हुआ है। अब आगे दिया है मैनग्रोव वनस्पति क्षेत्र। मैनग्रोव वनस्पति क्षेत्र वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार मतलब आधार पर यह दिया गया है। देश में कुल मैनग्रोव वन जो है वो जीरो दशमलव एक पाँच प्रतिशत पे है। कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का जीरो दशमलव एक पाँच प्रतिशत पे है। कुल यानी आप पाँच हज़ार कह सकते हो, पाँच हज़ार किलोमीटर स्क्वायर पे है। 2019 की तुलना में मैनग्रोव क्षेत्र में 17 किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई है। सबसे अधिक है पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल, फिर गुजरात और फिर अंडमान निकोबार द्वीप समूह। पहले नंबर पे पश्चिम बंगाल, फिर गुजरात और अंडमान निकोबार। सबसे अधिक वृद्धि की बात करें तो सबसे अधिक वृद्धि हुआ उड़ीसा में, उसके बाद महाराष्ट्र और फिर कर्नाटक। सबसे अधिक ओडिशा, मतलब सत्रह बढ़ा उसमें आठ तो ओडिशा में ही बढ़ा है, तो ओडिशा, महाराष्ट्र और कर्नाटक। आगे वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट, ये दुनिया का है, मार्च 2022 में ये प्रकाशित हुआ था। आईक्यू एयर जो इंडेक्स है द्वारा वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट जारी किया गया। किसके द्वारा? स्विस एक संगठन है आईक्यू एयर, ये जारी किया। इस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के पंद्रह सबसे प्रदूषित शहरों में दस जो है वो भारत का है। पंद्रह प्रदूषित शहरों में दस जो है वो भारत का ही है। सबसे कम प्रदूषित देश न्यू कैलेडोनिया है, न्यू कैलेडोनिया है। ये मापा जाता है पीएम जो पार्टिकल मैटर होता है वो 2.5 होना चाहिए। आगे आपका सबसे प्रदूषित जो देशों की सूची है, सबसे प्रदूषित देशों की सूची, पहले स्थान पे बांग्लादेश है, पहले स्थान पे बांग्लादेश, दूसरे स्थान पे चाड, दूसरे स्थान पे चाड। यहाँ पे एक चीज़ देखिए, पीएम लेवल होना चाहिए 2.5, ठीक ना, और इधर कितना कितना है, तो पहले स्थान पे बांग्लादेश है, दूसरे स्थान पे चाड, तृतीय स्थान पे पाकिस्तान, चौथे स्थान पे तजाकिस्तान और पांचवें स्थान पे भारत आता है, अंठावन पॉइंट जीरो एक। सबसे प्रदूषित राजधानी, इसमें पहले स्थान पे नई दिल्ली आता है, नई दिल्ली, जहाँ होना चाहिए 2.5, भारत का है 85.01। द्वितीय स्थान ढाका बांग्लादेश में है, ढाका बांग्लादेश। तृतीय स्थान अनजामेना चाड में है, अनजामेना चाड। सबसे प्रदूषित शहर में पहले स्थान पर भिवाड़ी राजस्थान का, भिवाड़ी राजस्थान। दूसरे स्थान पे गाजियाबाद उत्तर प्रदेश का, गाजियाबाद। अब यह वर्ष 2020-21 में रामसर स्थलों में शामिल भारत के महत्वपूर्ण आर्द्रभूमि, वर्तमान में कितना आर्द्रभूमि है? उनचास है, 49, काफ़ी इंपॉर्टेंट। और 2 फरवरी को मनाते हैं हम लोग आर्द्रभूमि दिवस।
आर्द्र भूमि संरक्षण हेतु 1971 में ईरान में रामसर में सम्मेलन हुआ था। ईरान का एक शहर है रामसर, वहाँ पे सम्मेलन हुआ था आर्द्र भूमि के लिए। इसके समझौते 1975 में प्रभावी हुए। भारत इसमें उन्नीस सौ बेरासी में शामिल हुआ था। विश्व में 2400 से अधिक रामसर साइट है। कहीं आपको मिलेगा 1500 से अधिक, यहाँ पे है 2400 से अधिक, मतलब बहुत अधिक है। मार्च 2022 तक भारत में अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियों की कुल संख्या उनचास हो गई है। वर्तमान में यानी मार्च 2022 तक, अभी तक हालांकि उनचास है। उनचासवां रामसर स्थल जो है उत्तर प्रदेश का बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य है। उत्तर प्रदेश का बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य। नया जो दो ऐड हुआ है अड़तालीस और उनचास, तो उनचास तो पढ़ ही लिए, बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य है उत्तर प्रदेश का। और अड़तालीसवां था खिजरिया वन्यजीव अभ्यारण्य गुजरात का, खिजरिया वन्यजीव अभ्यारण्य गुजरात का। और जो फेमस है यानी 2021 में जो रामसर में शामिल हुआ पांच आर्द्र भूमि, जो नया जुड़ा वही प्रश्न आते हैं अधिकतर। तो हैदरपुर, हैदरपुर कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। एक चीज़ याद रखिएगा, जो उनचास है ना, उनचास, इसमें दस आर्द्र भूमि वो उत्तर प्रदेश का ही है। तो हालांकि कहना नहीं चाहिए, लेकिन अगर आपको नहीं याद आ रहा ना तो हैदराबाद मतलब ये उत्तर प्रदेश टिक कर सकते हैं। मतलब अगर आपको याद ही नहीं है तुक्का मारना ही है तब, नहीं तो नहीं मारिएगा तुक्का, नहीं तो उत्तर प्रदेश में दस है उनचास में से, तो काफ़ी अधिक हुआ। हैदरपुर कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। सुल्तानपुर हरियाणा, भिंडावास हरियाणा, सुल्तानपुर और भिंडवास हरियाणा। वाधवाना गुजरात और थोल झील गुजरात, वाधवाना और थोल झील गुजरात। रिपीट करते हैं एक बार, हैदरपुर, हैदरपुर आंध्र ये उत्तर प्रदेश, सुल्तानपुर और भिंडवास हरियाणा, बाधवाना और थोल झील ये है गुजरात में। 2020 में जो रामसर साइट में शामिल हुआ था वह आसन कंजर्वेशन उत्तराखंड, आसन कंजर्वेशन उत्तराखंड। बिहार में कांवरताल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिहार में कांवरताल। लोनार महाराष्ट्र में है, सुर सरोवर उत्तर प्रदेश, सुर सरोवर उत्तर प्रदेश। सोकर आर्द्रभूमि परिसर ये है लद्दाख में। अगर पूरा आपको रामसर साइट का लिस्ट चाहिए तो मैं Telegram पे हालांकि सेंड भी किया हुआ था, देख लीजिएगा, नहीं तो एक वीडियो मिलेगा उसमें पूरा किया हुआ है। अगर यहाँ पे नोट दिया है, यूनाइटेड किंगडम ने 175 से अधिक रामसर स्थल इस सूची में शामिल है। यूनाइटेड किंगडम के 175 से अधिक रामसर स्थल इस सूची में शामिल है। रामसर सूची में शामिल होने वाले प्रथम स्थल ऑस्ट्रेलिया का कोबोर्ग प्रायद्वीप है। कोबोर्ग प्रायद्वीप 1974 में शामिल हुआ था। समझो 1975 में वो न्यूज़ में आया था, हालांकि एक स्थापना तो 1971 में हुआ था रामसर कन्वेंशन का, मतलब मीटिंग हुआ था, पर उन्नीस सौ चौहत्तर में वो शामिल हो गया था कीबोर्ग ऑस्ट्रेलिया का। भारत का सबसे पहला आर्द्रभूमि चिल्का झील है, उड़ीसा वाला चिल्का झील। भारत का सबसे बड़ा जो है वो सुंदरवन का है, पश्चिम बंगाल का, पश्चिम बंगाल का। इसका क्षेत्रफल है पच्चीस सौ उनचास दशमलव चार चार वर्ग किलोमीटर।
भारत का सबसे छोटा रेणुका वेटलैंड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रेणुका वेटलैंड कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में। भारत का कृत्रिम artificial very very important Harike barrage है, हरिके बैराज सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में है दस। कान्हा टाइगर रिजर्व में सबसे अधिक 416 आर्द्रभूमि है, जिसमें से अधिकांश 2.25 हेक्टेयर से कम आकार का है। अच्छा, एक चीज़, जो वेटलैंड है इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट से कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। वेटलैंड अभी भारत में उनचास है और जो हेरिटेज साइट है इंडिया में पचास है। पचास एक बार आप लोग भी देख लीजिएगा, पचास या चालीस है, मैं भी कंफ्यूज कर गया, ठीक है ना, या तो वो चालीस आई थिंक पचास ही है, ठीक है ना, पचास ही है, तो एक बार जरूर देख लीजिएगा। लेकिन देखो मैं भी गलती करता हूँ, फोर्टी हेरिटेज साइट है, याद रखिएगा। वेटलैंड जो है वो फोर्टी नाइन है और हेरिटेज साइट जो है वो यूनेस्को का वो चालीस ही है। अब है तीसरा राष्ट्रीय जल पुरस्कार, ये वितरित किया गया उनतीस मार्च दो हज़ार बाईस को। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जल शक्ति मंत्रालय के तहत जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग द्वारा तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार विजेता को विज्ञान भवन नई दिल्ली में सम्मानित किया। साथ ही साथ जल शक्ति अभियान कैच the rain campaign जो दो हज़ार बाईस की शुरुआत भी की गई। यह अभियान तीस नवंबर दो हज़ार बाईस तक लागू रहेगा। कुल ग्यारह श्रेणी में संतावन राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया। जो सर्वश्रेष्ठ राज्य का मिला वो उत्तर प्रदेश का मिला, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार उत्तर प्रदेश को, दूसरे स्थान पर राजस्थान और फिर तमिलनाडु। सर्वश्रेष्ठ जिला दक्षिणी जोन में मुजफ्फरपुर, दक्षिणी जोन सॉरी उत्तरी जोन में मुजफ्फरपुर, दक्षिणी जोन में तिरुवनंतपुरम, पूर्वी जोन में पूर्वी चंपारण, पश्चिमी जोन में इंदौर और उत्तरी पूर्वी जोन में गोलपारा। सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत उत्तर जोन में घसपद पंचायत, दक्षिण जोन में येलेरामपुरा पंचायत, पूर्वी जोन में तेलारी पंचायत, पश्चिमी जोन में तखतगढ़ पंचायत और उत्तर पूर्वी जोन में सियालसिर पंचायत। सर्वश्रेष्ठ शहरी स्थानीय निकाय में वापी गुजरात का सर्वश्रेष्ठ शहरी स्थानीय निकाय। सर्वश्रेष्ठ मीडिया में मिशन पानी, मिशन पानी नेटवर्क एटीन की पहल। सर्वश्रेष्ठ स्कूल राजकीय कन्या उच्च माध्यमिक विद्यालय तमिलनाडु का, जो कि कावेरी पट्टिनम में है। परिसर उपयोग के लिए सर्वश्रेष्ठ संस्थान माता वैष्णो देवी शयन बोर्ड जम्मू। सर्वश्रेष्ठ उद्योग Welspun India textile limited Gujarat का। सर्वश्रेष्ठ NGO coastal salinity prevention cell Ahmedabad. सर्वश्रेष्ठ जल उपयोगकर्ता संघ पंचगधिया एमडीटीडब्ल्यू हुगली पश्चिम बंगाल। सीएसआर गतिविधि के लिए सर्वश्रेष्ठ उद्योग आईटीसी लिमिटेड कोलकाता पश्चिम बंगाल। अब नोट दिया गया कि पहला राष्ट्रीय जल पुरस्कार वर्ष 2018 में जल शक्ति मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया था। जल शक्ति मंत्रालय के अनुसार भारत में पानी की वर्तमान आवश्यकता प्रति वर्ष ग्यारह हजार बिलियन क्यूबिक मीटर है, ग्यारह हजार बिलियन क्यूबिक मीटर।
अब आगे दिया जो कोप 26 सम्मेलन हुआ ग्लासगो ब्रिटेन में, तो उसके बारे में। जलवायु परिवर्तन को लेकर ग्लासगो स्कॉटलैंड में कोप 26 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें भारत की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भाग लिया। इन्होंने पंच अमृत का मंत्र दिया। ये पांचों अमृत आपको याद करना है। देखिए इसमें आसान या क्या हो जाता है कि इस भी जो है ना वो एक तो 2030 है और है 2070। 2070 लास्ट वाला है कि तब तक भारत जो है नेट जीरो कार्बन करेगा, ठीक ना, ये है। और सब में 2030 है, तो याद रह जाएगा। जैसे कि 500 गीगावाट जो गैर जीवाश्म ऊर्जा होगा 2030 तक, 50% सौर ऊर्जा पे यानी रिन्यूएबल एनर्जी पे, अक्षय ऊर्जा पे हो जाएगा 2030 तक। 2030 तक जो कार्बन का उत्सर्जन है वो एक बिलियन टन में कमी करेगा और साथ ही जो अर्थव्यवस्था में पूरा है 45% तक कार्बन तीव्रता कम कर देगा। तो सब में 2030 है, बस लास्ट वाले में 2070 है। ग्लासगो में आयोजित कोप 26 सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने संयुक्त रूप से one sun one world one grid पहल की शुरुआत करी। One sun one world one grid. COP 26 जलवायु सम्मेलन के दौरान अमेरिका अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का हस्ताक्षर करने वाला 101 नंबर का देश बना। 2022 में कोप 27 जो है वो मिस्र में होगा, अफ्रीका में होगा, और कोप 28 की मेजबानी करेगा यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात। अब आगे है कि 2021 में दो भारतीय समुद्र तटों को मिलाकर ब्लू फ्लैग प्रमाणन हुआ। तो कोवलम समुद्र तट यह तमिलनाडु में और ईडन समुद्र तट है पुदुचेरी, ईडन पुदुचेरी में और कोवलम कहाँ पे है? तमिलनाडु। भारत में अभी तक कुल 10 समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाणन से सम्मानित किया जा चुका है। ब्लू फ्लैग प्रमाणन अंतर्राष्ट्रीय इको स्तरीय टैग है जो कि समुद्र तटों को स्वस्थ, सुरक्षित और सतत विकास में बढ़ावा देने के प्रयास करता है। यह प्रमाण पत्र डेनमार्क के फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन द्वारा प्रदान किया जाता है। अब आगे हमारा एक्सरसाइज है 10, एनवायरनमेंट टू the point. Kerala ने भारत का पहला आ, केरल ने भारत का पहला राज्य स्तरीय वर्ल्ड एटलस जारी किया। वर्ल्ड एटलस जारी किया, वेरी इंपॉर्टेंट है, केरल ने किया। 360 पक्षियों की प्रजाति इसमें शामिल है एटलस में। मध्य प्रदेश के जबलपुर के लम्हेटा में भारत का पहला भूवैज्ञानिक उद्यान का निर्माण किया जाएगा। इस पार्क का निर्माण से भूवैज्ञानिक विरासत के संरक्षण को बढ़ावा मिलेगा। लम्हेटा घाट में मध्य प्रदेश के जबलपुर में भारत का पहला भूवैज्ञानिक उद्यान का निर्माण किया जा रहा। गुजरात के सुंदरवन मिनी चिड़ियाघर ने जानवरों के वित्तीय राहत प्रदान करने के उद्देश्य से adopt an animal adopt an animal पहल की शुरुआत करी गुजरात में। गुजरात। दक्षिण अमेरिका देश के पेरू ने तटीय क्षेत्रों में तेल रिसाव के कारण 90 दिनों का पर्यावरण आपातकाल घोषित किया। पर्यावरण आपातकाल दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका का देश पेरू है। पेरू तट के पास स्पेनिश ऊर्जा फर्म रेप्सोल से 6000 बैरल कच्चे तेल का रिसाव हो गया। सौभाग्य योजना के तहत घरों में सौर ऊर्जा आधारित विद्युतीकरण के मामले में राजस्थान पहले नंबर पर है सौभाग्य योजना के अंतर्गत।
दिल्ली कैबिनेट ने भारत के पहले इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट इको पार्क की स्थापना को मंजूरी दी। इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट इको पार्क की स्थापना को मंजूरी दिया। दिल्ली में लगभग हर साल दो लाख टन ई कचरा पैदा होता है। यह पार्क ई कचरे का सुरक्षित तरीके से पुनर्चक्रण करेगा। नई दिल्ली। हरियाणा के गुरुग्राम में स्थित अरावली जैव विविधता पार्क को भारत का पहला अन्य प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षण संरक्षण उपाय घोषित किया। आईयूसीएन द्वारा ओईसीएम का दर्जा उन क्षेत्रों को दिया जाता है जो जैव विविधता का संरक्षण तो करते हैं लेकिन संरक्षित क्षेत्र नहीं है। आगे मध्य प्रदेश में भारतीय रेलवे का पहला सौर ऊर्जा संयंत्र लॉन्च किया गया, जिसकी क्षमता एक दशमलव सात मेगावाट होगी। विश्व आर्थिक मंच और National Institute of Urban Affairs ने सस्टेनेबल सिटीज़ इंडिया प्रोग्राम को शुरू किया। इसके तहत दो साल में भारत के पाँच से सात शहरों को डीकार्बोनाइज्ड किया जाएगा। डीकार्बोनाइज्ड। भारत में पहली बार ओशियन सम्मेलन 2022 का आयोजन किया गया और ये कहाँ पे हुआ? चेन्नई में हुआ। यह वैश्विक समुद्री शोधकर्ताओं का द्विवार्षिक कार्यक्रम है। इसका उद्देश्य समुद्री प्रदूषण, जलवायु परिवर्तन, मौसम अनिश्चितता आदि से निपटने पर विचार विमर्श करना है। मन्नार की खाड़ी तथा पाक की खाड़ी में जैव विविधता के संरक्षण हेतु तमिलनाडु में नागपट्टिनम में marine elite force marine elite force का गठन किया गया। इसके तहत संकटग्रस्त प्रजातियों की रक्षा की जाएगी। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में राज्य का पहला जैव विविधता पार्क खोला गया। इसका उद्देश्य संकटापन्न पादपों की रक्षा करना है। ओडिशा ने मैनग्रोव की प्रजातियों के लिए एक जीन बैंक खोलने की घोषणा की है। इसका उद्देश्य मैनग्रोव वनों का संरक्षण करना है। मैनग्रोव वनों का संरक्षण करना है। दुबई ने दुनिया का पहला हाइड्रोजन से चलने वाली flying boat the jet launch करने की घोषणा की। यह आठ से बारह यात्रियों को ले जाने में सक्षम होगा। दुबई में किया गया। पांचवी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का आयोजन केन्या के नैरोबी में किया गया। इस दौरान जैव विविधता संरक्षण, पारिस्थितिकी तंत्र, सतत विकास लक्ष्य आदि संबंधी कार्यों के लिए चौदह प्रस्ताव रखे गए हैं। वर्तमान में एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं इसमें। महाराष्ट्र सरकार स्वयं की वन्यजीव कार्य योजना पारित की है 2021 से 30। ऐसा करने वाला भारत का पहला राज्य बना महाराष्ट्र। महाराष्ट्र सरकार ने नागपुर में भारत की पहली वन्यजीव डीएनए परीक्षण प्रयोगशाला का उद्घाटन किया। इससे वन्यजीव तस्करी को रोकने में मदद मिलेगा। उत्तराखंड के नैनीताल जिले में भारत के सबसे बड़े सुगंधित उद्यान एरोमेटिक गार्डन का उद्घाटन किया गया। वर्ष 2022 में कोप 27 के संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन की मेजबानी मिस्र द्वारा किया जाएगा। मिस्र अफ्रीकी देश। और कोप 28 जो होगा वो यूएई करेगा। इस बार ग्लासगो में हुआ था। आगे समुद्री स्तर, समुद्री जल स्तर के कारण दक्षिण कोरिया में दुनिया का पहला तैरता हुआ शहर का निर्माण किया जा रहा, जो 2025 तक पूरा होगा दक्षिण कोरिया में। NOAA के अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सूचना विश्लेषण केंद्र के अनुसार अगस्त 2021 पिछले 142 वर्षों में छठा सबसे गर्म महीना रहा। 2 अक्टूबर से लेकर 8 अक्टूबर 2021 के मध्य जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश ने वन्यजीव सप्ताह 2021 मनाया, 2 से लेकर 8 अक्टूबर तक जम्मू कश्मीर। इसका थीम रहा forest and livelihoods sustainable people and planet, forest and livelihood sustainable people and planet. सितंबर 2021 में किन दो देशों के बीच climate action and finance mobilisation dialogue launch किया गया? भारत और अमेरिका। भारत और अमेरिका। भारत की तरफ से पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने हिस्सा लिया। भूपेंद्र यादव। हवा से कार्बन डाइऑक्साइड को सोखने वाला दुनिया का सबसे बड़ा प्लांट कहाँ शुरू किया गया? आइसलैंड में। आइसलैंड। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम की प्रगति को ट्रैक करने के लिए भारत के पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने किस पोर्टल को लॉन्च किया है? प्राण पोर्टल। प्राण पोर्टल। भारत का पहला डुडोंग, भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व कहाँ स्थापित किया जाएगा? तमिलनाडु के दक्षिण पूर्वी तट पाक खाड़ी में। तमिलनाडु के दक्षिण पूर्वी तट पाक खाड़ी में। प्लास्टिक समझौता शुरू करने वाला पहला एशियाई देश कौन है? भारत है। भारत। भारतीय उद्योग परिसंघ के सहयोग से हुआ है। एनटीपीसी ने 25 मेगावाट की फ्लोटिंग सोलर परियोजना कहाँ बनाई? सिम्हाद्री थर्मल पावर स्टेशन में। Simhadri thermal power station Visakhapatnam. Bharat के सबसे ऊंचे हर्बल पार्क जो कि 11,000 फीट की ऊंचाई पर है, इसका उद्घाटन किया गया चामोली उत्तराखंड में। चामोली उत्तराखंड हर्बल पार्क का। कूलिंग एक्शन प्लान लॉन्च करने वाला पहला देश बना है भारत। कूलिंग एक्शन प्लान। आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत किस मंत्रालय ने वृक्षारोपण अभियान शुरू किया? कोयला मंत्रालय। कोयला मंत्रालय वृक्षारोपण अभियान काफी इंपोर्टेंट हो जाता है ये सब। कोयला मंत्रालय ने एक विभाग ने ग्रो ग्रीन अभियान तेईस सौ पचासी हेक्टेयर में वन लगाने का निर्णय लिया। कोयला मंत्रालय ने गो ग्रीन, गो ग्रीनिंग। और गो ग्रीन किसी स्टेट का है, ये याद नहीं रहा, गो ग्रीन किसी स्टेट का है, आई थिंक गोवा का ही है, पर कंफर्म नहीं हूँ, ठीक ना, याद रखिएगा। गो ग्रीनिंग जो है वो कोयला मंत्रालय का है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 को मंजूरी दी है। इसके तहत अच्छा गो ग्रीन है क्या कि हाँ तेलंगाना के याद आ गया, तेलंगाना की है, ड्रोन से जो है ना वो पेड़ लगाएगा, ठीक ना, ड्रोन से, तो वो है गो ग्रीन। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री ने प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 को मंजूरी दी है, जिसके तहत 1 जुलाई 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक को चरणबद्ध तरीके से समाप्त किया जाएगा। प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 किस मंत्रालय ने जारी किया? तो केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय।
थाईलैंड के कोरल मूंगे को नुकसान पहुंचाने वाला सन स्क्रीन पर प्रतिबंध लगाया, थाईलैंड लगाया है। राष्ट्रीय पर्यावरण संबंधी मानक प्रयोगशाला की आधारशिला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नई दिल्ली में रखे। नई दिल्ली, राजस्थान के रेगिस्तान में हरित आवरण बढ़ाने के लिए प्रोजेक्ट बोल्ड को किसने लॉन्च किया? खादी ग्रामोद्योग आयोग और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने। खादी ग्रामोद्योग आयोग और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, हरित आवरण बढ़ाने के लिए प्रोजेक्ट बोल्ड। इसके तहत जैसलमेर के तनोट गांव में 27 जुलाई 2021 को बीएसएफ ने केवीआईसी के साथ मिलकर 1000 बांस के पौधे लगाए। राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? पटना में। राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र पटना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। गंगा नदी डॉल्फिन के लिए भारत की प्रथम वैधशाला भागलपुर बिहार में स्थापित करने की घोषणा की गई है। दिल्ली के कनॉट प्लेस में भारत का पहला कार्यात्मक स्मॉग टावर को लॉन्च किया गया है और दिल्ली का पहला ये है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो गौतम गंभीर है उसके टाइम में ही, उनके टाइम में ही वो हुआ था। और सबसे ऊंचा जो स्मोक टावर है वो है चंडीगढ़ में, चंडीगढ़। ग्रीन पीस की एक रिपोर्ट के अनुसार राजधानी दिल्ली में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की मात्रा में 125% का वृद्धि हुआ है। State of state of environment report 2021 किस संस्था ने जारी किया? Centre for science and environment, sensor centre for science and environment. इस रिपोर्ट के अनुसार कोविड 19 के कारण विश्व में 115 मिलियन से अधिक लोग गरीबी की चपेट में आ गए हैं। 500 मिलियन से अधिक बच्चों को कोविड 19 महामारी के चलते स्कूली शिक्षा से दूर रहना पड़ा। Making peace with nature report किस संस्था द्वारा जारी किया गया? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। भारत 2021 से 2025 तक पवन ऊर्जा की कितनी क्षमता स्थापित करेगा? 20 gigawatt. 20 gigawatt. Global wind energy council की रिपोर्ट के अनुसार ये है। और 2047 तक जो है वो भारत ऊर्जा मुक्त हो जाएगा, मतलब दूसरे पे आश्रित नहीं रहेंगे। और 2070 तक कार्बन एमिशन जीरो कर लेगा। 2030 तक हमारा जो जो भी ज़रूरत है उसका 45% जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी पे आ जाएगा 2030 तक। सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण संरक्षण श्रेणी में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला? वाटर ब्यूरियल को। वाटर ब्यूरियल। जून 2021 में जारी पर्यावरण स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत का स्थान रहा 117। 117। इसमें जो 17 सस्टेनेबल गोल होता है उसके आधार पर किया जाता है। हालांकि ये रिपोर्ट भारत भी प्रकाशित करता है अपने राज्यों के लिए, तो उसमें केरल टॉप पे रहा। केरल नीति आयोग जारी करता है एसडीजी रिपोर्ट।
विश्व पर्यावरण दिवस 2021 पर प्रधानमंत्री मोदी ने पुणे में एक पायलट परियोजना के तहत तीन ई वन हंड्रेड इथेनॉल वितरण स्टेशन का उद्घाटन किया। 5 जून को मनाते हैं पर्यावरण दिवस। जून 2021 को जारी एक अध्ययन के अनुसार विश्व में सबसे ज़्यादा किस्म की तितली का घर कहाँ पे है? कोलंबिया में है। कोलंबिया। भारत के किस राज्य में तीनों प्रजाति के मगरमच्छ पाए जाते हैं? ओडिशा। तीनों टाइप के मगरमच्छ यहाँ मिलेंगे ओडिशा में। किस संस्था ने ग्रेट बैरियर रीफ को खतरे की सूची में डालने की सिफारिश की है? यूनेस्को की एक समिति ने। ग्रेट बैरियर रीफ मिलेगा आपको ऑस्ट्रेलिया में। भारत का पहला परागकण पार्क जो पोलिनेटर पार्क है ये उत्तराखंड में खोला गया, नैनीताल में। उत्तराखंड नैनीताल। भारत के किस बांध पर 600 मेगावाट की फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण किया जा रहा? ओंकारेश्वर बांध पर। ओंकारेश्वर बांध मध्य प्रदेश में। किस फ्लोटिंग सौर ऊर्जा जो परियोजना है वो वहाँ बनेगा, लेकिन अभी जो सबसे बड़ा है वो है तेलंगाना में। तेलंगाना। ये प्रश्न काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है। नया वाला फिर जो भविष्य में बनेगा सबसे बड़ा वो गुजरात में बनेगा, लेकिन अभी तक जो है वो तेलंगाना का है। किस नगर निगम के बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए थैला बैंक की शुरुआत की गई? लखनऊ नगर निगम। लखनऊ नगर निगम। लक्षद्वीप में अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन किया गया। लक्षद्वीप में पर्यावरण अनुकूल खादी प्राकृतिक पेंट को किसने लॉन्च किया? नितिन गडकरी। नितिन गडकरी। पक्षी महोत्सव कलरव जो है वो नागनकटी बर्ड सेंचुरी में मनाया गया जमुई बिहार में। बिहार का दूसरा पक्षी महोत्सव भागलपुर में आयोजित होगा। मतलब आगे जो बनेगा ये तो कहाँ पे हुआ था? जमुई में हुआ था, अब जो होगा वो भागलपुर में होगा। किस मंत्रालय ने पर्यावरण को प्रदूषित करने वाले पुराने वाहकों पर पुराने वाहनों पर ग्रीन टैक्स लगाने का निर्णय लिया? सड़क परिवहन मंत्रालय। सड़क परिवहन मंत्रालय। भारत का पहला वेटलैंड संरक्षण और प्रबंधन केंद्र किस शहर में स्थापित किया गया? चेन्नई में। चेन्नई, तमिलनाडु। समुद्री पार्क, समुद्री शैवाल पार्क तमिलनाडु में स्थायी करने का निर्णय लिया गया है। समुद्री शैवाल पार्क तमिलनाडु। दो सौ दो हज़ार बीस tree city of the world के रूप में हैदराबाद को चुना गया। Tree city of the world. साथ ही हैदराबाद में ही आपको इरडा का हेडक्वार्टर मिलेगा, इंश्योरेंस रेगुलेटरी का जो होता है। अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान उत्तर प्रदेश के किस शहर में खोला गया? गोरखपुर में। अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान। अम्बोली जैव विविधता विरासत स्थल किस राज्य के किस राज्य में स्थापित किया गया? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र। पर्यावरण क्षति के लिए पर्यावरण क्षति करने वाले व्यक्ति को दंडित करने के लिए इकोसाइड बिल लॉन्च किया है फ्रांस। इकोसाइड बिल। संयुक्त राष्ट्र द्वारा वर्ष 2020 को जैव विविधता का सुपर वर्ष घोषित किया गया 2020 को। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र स्थापित किया गया। हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र। 2020 से 25 के लिए पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने गिद्ध संरक्षण कार्य योजना प्रारंभ किया। गिद्ध संरक्षण कार्य योजना।
उत्तराखंड के मुंशियारी में भारत का प्रथम लाइकेन पार्क स्थापित किया गया। Lichen park. Panna tiger reserve को बायोस्फीयर रिजर्व के विश्व नेटवर्क में शामिल किया गया। वर्तमान में भारत में 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं, जिसमें से 12 बायोस्फीयर जो है वो विश्व नेटवर्क में शामिल है। वर्ष 2021 से 30 को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा संयुक्त राष्ट्र परितंत्र पुनर्स्थापन दशक घोषित किया गया है। The world of organic agri the world of organic agriculture report 2020 के अनुसार विश्व के जैविक किसानों की सर्वाधिक संख्या भारत में ही है। जैविक किसानों की सर्वाधिक संख्या भारत में है। किस मंत्रालय ने डिजिटल महासागर प्लेटफॉर्म का आरंभ किया? पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय डिजिटल महासागर। विश्व जल दिवस, विश्व जल दिवस 2021 के अवसर पर जल शक्ति मंत्रालय ने राष्ट्रीय जल mission catch the rain अभियान प्रारंभ किया। यह अभियान 22 मार्च से लेकर 30 नवंबर तक चलेगा। इसका टैगलाइन है, वर्षा के जल का संचयन जहां भी हो जब भी हो। 22 मार्च को केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट पर किसके मध्य हुआ? तो ये जल शक्ति मंत्रालय और मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बीच केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट। बाढ़ प्रबंधन राजनीति, बाढ़ प्रबंधन रणनीति पर रिपोर्ट किसने प्रकाशित किया? नीति आयोग। बाढ़ प्रबंधन रणनीति पर रिपोर्ट प्रकाशित किया नीति आयोग। भारत का पहला क्रिप्टो गेमिंग गार्डन खुला उत्तराखंड में, उत्तराखंड। भारत का पहला थंडर स्टॉर्म रिसर्च परीक्षण कहाँ खुला? ओडिशा में। थंडर स्टॉर्म रिसर्च परीक्षण। 2030, 2023 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मोटे अनाजों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया। सबसे अधिक मोटा अनाज मिलेगा आपको राजस्थान में, राजस्थान। यह प्रस्ताव भारत की तरफ से गया था और फिर संयुक्त राष्ट्र महासभा ने उसको स्वीकार कर लिया कि 2023 को मनाएंगे मोटे अनाज। 2022 है वो फिशरीज के लिए। राष्ट्रीय समुद्री कछुआ कार्य योजना 2021 से लेकर 26 तक किसके द्वारा जारी किया गया? पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। इंडिया एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट 2021 किसके द्वारा जारी किया गया? National energy agency, national energy agency. इस रिपोर्ट के अनुसार भारत अगले दशक तक विश्व का तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा खपत करने वाला देश बनेगा। भूतापीय क्षेत्र विकास परियोजना की स्थापना कहाँ की जाएगी? लेह लद्दाख में, लेह लद्दाख। भारतीय वन्यजीव अपराध ब्यूरो को एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार से यूएनईपी ने सम्मानित किया, यूएनईपी ने। विकासशील देशों में जलवायु क्षति को सीमित करने के लिए अनुकूलन अंतराल रिपोर्ट का पांचवां संस्करण जारी किया गया संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के अंतर्गत, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम।
जलवायु अनुकूल जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन 2021 किसकी मेजबानी में वर्चुअल रूप से आयोजित किया गया? नीदरलैंड। नीदरलैंड। शहरी क्षेत्रों में सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाला भारत का पहला राज्य है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़। किस सरकार किस शहर में भारत का पहला जेंडर पार्क खोला जाएगा? Kozhikode Kerala. Gender park Kozhikode Kerala. Ski park बनेगा कुफरी हिमाचल प्रदेश में। Ski park, indoor ski park Kufri Himachal Pradesh. Bharat के पहले वेनेडियम आधारित हरित सौर संयंत्र का उद्घाटन किया गया सिक्किम में। सिक्किम। विश्व का पहला प्लेटिपस अभ्यारण्य खुला ऑस्ट्रेलिया में, मतलब प्लेटिपस अभ्यारण्य। अब यहाँ पे वैश्विक संरक्षण बाघ मानक जो सी ए और टी एस मान्यता प्राप्त भारत का टाइगर रिजर्व है वो दिया गया है। भारत में चौदह बाघ अभ्यारण्यों को वैश्विक संरक्षण मानकों की मान्यता मिली है जुलाई के अकॉर्डिंग। ये जो चौदह टाइगर रिजर्व है ये कौन कौन से हैं? ओरांग मानस काजीरंगा, ये सब आपको असम में मिलेगा। ओरांग मानस काजीरंगा, ओरांग मानस काजीरंगा, ओरांग मानस काजीरंगा ये असम में है। कान्हा पन्ना सतपुड़ा, कान्हा पन्ना सतपुड़ा मध्य प्रदेश, कान्हा पन्ना सतपुड़ा मध्य प्रदेश, कान्हा पन्ना सतपुड़ा मध्य प्रदेश। अन्नामलाई और मुदुमलाई, दोनों में मलाई मलाई लगा हुआ, ये तमिलनाडु है। अन्नामलाई और मदुमलाई तमिलनाडु। पेंच महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश दोनों में आता है ये पेंच महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश। वाल्मीकि बिहार, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व बिहार। दुधवा है उत्तर प्रदेश, दुधवा उत्तर प्रदेश। सुंदरवन पश्चिम बंगाल, परम्बिकुलम केरल और बांदीपुर कर्नाटक। यह रिपोर्ट आगे कौन सा रिपोर्ट, वन मिनट, हाँ, तेंदुआ गन्ना रिपोर्ट 2018 आया। यह report states of leopards in India 2018 के नाम से पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा प्रकाशित हुआ। वर्तमान में बारह हज़ार आठ सौ बावन तेंदुआ है। सबसे टॉप पे मध्य प्रदेश आता है। जो बाघ होता है टाइगर, वो भी सबसे अधिक मध्य प्रदेश में ही है। दूसरे स्थान पे कर्नाटक है, तीसरे स्थान पे महाराष्ट्र, चौथे पे तमिलनाडु। बिहार में अंठानवे लिपार्डो है, मतलब वो चीता है। 2014 से 18 के बीच तेंदुओं की आबादी में 60 परसेंट की वृद्धि हुई है। क्षेत्र की दृष्टि से मध्य भारत एवं पूर्वी तट में तेंदुआ आठ हज़ार इकहत्तर यानी सबसे अधिक है। अब है बाघ का रिपोर्ट। बाघ की कुल संख्या उनतीस सौ सड़सठ है, उनतीस सौ सड़सठ। दो हज़ार चौदह से अठारह में तैंतीस परसेंट वृद्धि हुआ है बाघ में। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक है पाँच सौ चौबीस। इससे पहले जो रिपोर्ट था उसमें कर्नाटक टॉप पे था, इस बार है मध्य प्रदेश। दो का ही अंतर है, पर मध्य प्रदेश टॉप पे है, फिर कर्नाटक और तीसरे पे उत्तराखंड है। उत्तर प्रदेश में एक सौ तिहत्तर है, बिहार में इकतीस बाघ है, सुंदरवन में अट्ठासी है। दुनिया का सबसे बड़ा कैमरा ट्रैप वाइल्डलिंग सर्वेक्षण के कारण बाघ गणना दो हज़ार अठारह गिनीज वर्ल्ड बुक में मतलब दर्ज किया गया। दुनिया का सबसे बड़ा कैमरा ट्रैप वाइल्डलिंग सर्वेक्षण के कारण जो बाघ गणना है अठारह वाला, ये गिनीज बुक में दर्ज किया गया। जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में सबसे अधिक बाघ है दो सौ इकतीस। जिम कॉर्बेट, इसका नाम हो जाएगा रामगंगा टाइगर रिजर्व।
देश के तीन अभ्यारण्य, डाम्फा अभ्यारण्य, बुक्सा अभ्यारण्य और पलामू, इसमें कोई बाघ नहीं बचा है। डाम्फा, बुक्सा और पलामू में भारत में कुल बाघ की आबादी तिरसठ परसेंट, भारत में कुल बाघ की आबादी का तिरसठ परसेंट जो है वो टाइगर रिजर्व में ही रहता है। विश्व की कुल बाघ की आबादी सत्तर परसेंट बाघों का भारत में निवास है। विश्व का कुल जितना बाघ है उसका सत्तर परसेंट जो है वो भारत में ही है। भारत के तीन नए tiger reserve, Srivilliputhur Meghamalai tiger reserve, तो मलई वाला तमिलनाडु में है, ये भारत का इक्यावन नंबर का और तमिलनाडु का पांचवा टाइगर रिजर्व बना। रामगढ़ विषधारी ये राजस्थान का है, भारत का बावनवा, और तिरपनवा बना है गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ का। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ का तिरपनवा और छत्तीसगढ़ का ये चौथा टाइगर रिजर्व है। अब आगे दिया गया है जो प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान जो चर्चा में रहा था, जो इम्पोर्टेंट है, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए क्यों इम्पोर्टेंट रहा, थोड़ा बहुत फोकस कीजिएगा इस पर, लेकिन पहले फोकस कीजिएगा कि राज्य कम से कम अच्छे से याद होना चाहिए, ठीक ना, और फिर ये तो थोड़ा बहुत जानकारी रहना चाहिए। सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व तमिलनाडु में है। सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व तमिलनाडु बाघों की संख्या को दुगुना कर, दुगुना करने के लिए टी एक्स टू यानी टाइगर मल्टीप्लाई टू है, अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है तमिलनाडु सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान और तिमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य छत्तीसगढ़ में है। छत्तीसगढ़ राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने छत्तीसगढ़ सरकार के गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान और तिमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य को संयुक्त क्षेत्रों को टाइगर रिजर्व घोषित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। तो गुरु घासीदास और तिमोर पिंगला कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ में है। भीतरकनिका ओडिशा में है, इसमें यास चक्रवात जो आया था काफ़ी नुकसान हुआ था। करलापट ओडिशा में है, कार्लापट वन्यजीव अभ्यारण्य। हेमरिज एस्पेटिसीमिया के कारण इसमें छह हाथियों की मौत हो गई थी। जिम कॉर्बेट उत्तराखंड, इसका नाम बदल के हो जाएगा रामगंगा नेशनल पार्क, इसलिए चर्चा में रहा था और साथ ही पहली बार महिलाओं को गाइड के तौर पर नियुक्त करने को लेकर चर्चा में रहा Jim Corbett national park Uttarakhand. Ranthambore, Ramgarh Vishdhari और मुकुंदरा ये सब राजस्थान में है। राजस्थान में इस सबको तीनों को जोड़कर एक टाइगर कॉरिडोर विकसित किया जाएगा। टाइगर कॉरिडोर मतलब जो जानवर मरे नहीं उस पर गाड़ी से ना चिप जाए तो इसलिए रास्ता बनाया जाएगा, वही है। तो रणथंभौर, राम विषधारी और मुकुंदरा जो है वो राजस्थान में है। पन्ना मध्य प्रदेश में है। यूनेस्को के संरक्षित जैव मंडलों के वैश्विक नेटवर्क में शामिल होने वाला बारहवां बायोस्फीयर रिजर्व है। बांधवगढ़ भी मध्य प्रदेश में है। इसमें भारत के पहले hot air balloon wild life safari शुरू किया गया था बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में। सतपुड़ा मध्य प्रदेश, इसे NatWest group earth heroes award दिया गया। NatWest group earth heroes. Pilibhit Uttar Pradesh में है। पीलीभीत बाघों की आबादी को दुगुना करने के लिए इसे भी टी एक्स टू अवार्ड दिया गया। आ, पन, पक्के टाइगर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश, पक्के टाइगर रिजर्व नवंबर 2021 में अरुणाचल प्रदेश सरकार ने कैबिनेट की बैठक पक्के टाइगर रिजर्व में आयोजित की, जहां जलवायु परिवर्तन को लेकर पक्के घोषणा पत्र को अपनाया गया।
फॉरेस्ट स्टाफ को कोविड नाइन्टीन के खिलाफ बीमा कवर देने की चर्चा भी की गई थी वहाँ पे। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है। सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम। भारत का एकमात्र गोल्डन टाइगर काजी 1065 जो है 5 इस नेशनल पार्क में देखा गया गोल्डन टाइगर, कहाँ पे? काजीरंगा असम में। पेंच ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र बॉर्डर पे ही है। बाघ की अत्यधिक मौत के कारण चर्चा में रहा है। वाल्मीकि बिहार में है। 150 गिद्धों को पुनः कई वर्षों के बाद यहाँ पे देखा गया जो चर्चा में रहा। और बिहार सरकार ने कैबिनेट की बैठक का आयोजन भी यहाँ पे किया था दिसंबर में। तो वाल्मीकि बिहार। अमराबाद टाइगर रिजर्व तेलंगाना में है। निगरानी सर्वेक्षण के दौरान 14 नए बाघ की पहचान की गई यहाँ पे। देहिंग पटकाई नेशनल पार्क असम में है। असम सरकार ने देहिंग पटकाई के राज्य के सातवें राष्ट्रीय उद्यान के रूप में अधिसूचित किया देहिंग पटकाई। और पन्ना तो मध्य प्रदेश में है, इसको मेन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए चर्चा में रहा था, तो पन्ना टाइगर रिजर्व। अब देखिए इसके बाद जो है वो समझौता नियुक्ति, तो पहले हम क्या करेंगे, इसके बाद जो नियुक्ति होगा ना उसको कंप्लीट करेंगे, ठीक ना। समझौता समझौता ये सब बाद में पढ़ लेंगे। हाँ, ये पदाधिकारी जो है ना ये, इसको हम अगले वीडियो में जो इंपॉर्टेंट नियुक्ति है तो उसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। सेशन अच्छा लग रहा हो मेरे भाई तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।